जैहिंद मैं धीर सी आप लोगों का स्वागत करता हूँ आपके अपने एजुकेशनल यूटूब चैनल SDS GS Research Center में इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने जो Atom and Molecules है उसका introductory part को जाना था मतलब उसमें हम लोगों ने जाना था कि हमारे कौन से Indian philosopher थे जिनोंने परमानूं के बारे में बताया और परमानूं के बारे में क्या बताया कि परमानूं क्या होता है इंडिविजिवल है बट matter जो होता है जो कि बहुत सारे परमानूं से मिलकर बना होता है मिन्स बहुत सारे एटम से मिलकर बना होता है वो क्या होता है तो डिविजिबल होता है मिन्स मैटर क्या होता है तो डिविजिबल होता है अब एटम के बारे में यह जो एटम वाला वर्ड है यह कहां से आया फिर हम लोग जाने थे एटम का जो Greek meaning है वो Greek meaning क्या होता है एटम का Greek meaning जो होता है Uncutable होता है फिर another हमारे Indian philosopher आये थे जिनका की नाम था कात्यायामा तो उन्होंने क्या बताया था कि in some cases कुछ एटम जो है वो free state में नहीं रा सकता है तो आज जो हम लोग जानेंगे उसके आगे वाले पार्ट को जानेंगे अब जैसे देखिए कि कात्यायामा ने कहे थे कि कुछ cases में जो होता है एटम्स free state में नहीं रा सकता है वो combined state में रहेगा तो उसी को हम लोग compound बोलते हैं उसी को क्या बोलते हैं compound बोलते हैं या molecules बोलते हैं अब आज के इस विडियो में हम लोग जानेंगे वो जो combine होता है मतलब item जो एक दूसरे से क्या होता है combine होता है तो उक्छ law के अंदर क्या होता है तो combine होता है अब वो law क्या है अब उस law के बारे में जानें ही है कि मदा नुझाए कि आंव्ली की या स्चार नहीं करेंगे जो कि हमारे higher class का है थर्ड वाला लाव बस दूर ही लाउस का चर्चा करेंगे तो देखे 18th century से पहले कि अगर बात करें तो 18th century से पहले क्या हो रहा था कि जो भी चीज के बारे में हमारे philosophy बता रहे थे बस उसके बारे में क्या कर रहे थे वो philosophy कर रहे थे इसके लिए कोई पुखता उसके पास में experiment नहीं था मतलब experimental proof उन लोगों के पास में नहीं था बलकि बस वो क्या करते थे तो philosophy देते थे बट 18th century के लाच तक आते आते बहुत सारा ऐसा experimental proof हो गया कि yes ये जो परमानू होता है एंड matter divisible होता है फिर जैसे कि बताया गया था कि यह जो हमारा atom है यह indivisible होता है मतलब uncutable होता है लेकिन बाद में बहुत सारे scientist आये जो कि इस पर काम किये काम करने के बाद बताया कि नहीं atom को भी हम लोग सर्दा डिवाइड कर सकते हैं जो कि electron proton neutron इसी चैप्टर में हम लोग आगे उसके बारे में पढ़ेंगे अनदर scientist ने जो उसके बारे में बताया था तो अभी तक में हम लोग कितने scientist के नाम जान चुके हैं हाला कि scientist नहीं बूलिए कितने philosopher के नाम जान चुके हैं तो उसमें जो सबसे पहला हम लोग ने जाना था महर्सी कना और दूसरा जो जाना था तो डेमोक्रेटस एंड लिूसिपर्स और थर्ड के बारे में जाना था वो कार्थिया या माथे तो आज हम लोग जानते हैं कि 18 century के बाद जो experimental proof हुआ उसमें क्या होता है कि atom combine होता है इस तीज का proof हुआ और वो उस law को जानेंगे जिस law के अंदर का तो वो combine होते हैं तो इसमें दो law है एक पहला जो law हो है हमारा law of conservation of mass मतलब इसमें जो है law of conservation of mass में हम लोग जानेंगे कि mass को ना तो हम लोग create कर सकते हैं और mass को ना ही destroy कर सकते हैं अब देखेज़े से आप लिखा हुआ है कि mass can neither be created nor destroyed मतलब mass को हम लोग ना ही create कर सकते हैं ना ही destroy कर सकते हैं तो किसमें तो in chemical reaction chemical reaction की बात हो जाए यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि chemical reaction में mass को आप ना ही बढ़ा सकते हैं ना ही mass को destroy कर सकते हैं मिन्स mass को ना ही आप खदम कर सकते हैं लेकिन अगर nuclear reaction की बात करें chemical reaction नहीं बलके अगर nuclear reaction की बात करें तो क्या होता है उसमें mass का destruction होता है जिसको कि हम लोग e बरावर mc square से जानते हैं अब जैसे मान के चलिए यह mass है हमारा यह क्या है mass है किसी भी atom के mass में जितना ज्यादा कमी होगा जितना mass में कमी होगा उतना ज्यादा energy क्या होगा तो evolve होगा और यहां पर यह जो c square है तो c square में c क्या है तो यह speed of light है इसके बारे में अभी हम लोग नहीं जानेंगे यहां पर हम लोगों को nuclear reaction के बारे में नहीं जाना है जैसे कि यहाँ पर देखे, total mass of reactant and equal to total mass of product अब यह reactant and product के बारे में जानते हैं reactant क्या होता, जैसे देखे suppose करिए कि A एक element है और यह B एक element है यह दोनों reaction करके एक compound बना रहा है AB क्या तो एक compound बना रहा है AB अब यहाँ पर आपको suppose करना है कि यह जो A element है, इसका mass 2 gram है और यह जो B element है, इसका mass 3 gram है अब यह दोनों chemical reaction करके जो compound बना रहा है AB और यह हो जाता है आपको 5 gram कितना तो 5 gram को देखिए इन दोनों को इधर plus के लिए 2 plus 3 कितना हो गया तो 5 इधर भी यह क्या है, तो 5 gram तो देख रहे हैं, दोनों तरफ mass में कोई अंतर है क्या, बिल्कुल भी नहीं तो इस तरह से हम लोग कहा सकते हैं कि यह जो love conservation of mass क्या चीज़ के बारे बताता है तो mass का conservation के बारे बताता है मतलब mass संदक्षित होता है अब यह love को दिये किन होने तो इस law को दिये अन्टोनी लेवोजियर में अब देखे यह तो था हम लोग practical रूप से पढ़ रहे हैं theoretical रूप से पढ़ रहे हैं अब थोड़ा सा common sense के कर हम लोग बात करें जैसे suppose करिए कि आपके पास में जो coffee है या suppose करिए कि आपके पास में लकड़ी है छोटा सा एक लकड़ी ले ले इतना सा लकड़ी ले ले ठीक है उड़ ले ले उस उड़ को क्या करना है आपको weight कर लेना है मतलब उसको नाप लेना है कि उसका कितना वजन है कितना weight है suppose करिए कि आपने suppose करिए कि मैं क्या करता हूँ यह जो duster है, इस duster को मैं measure कर लेता हूँ measure करने के बाद इसका जो weight आता है, सबोच कर ये 250 gram आता है, कितना आता है 250 gram अब इस duster को मैं क्या करता हूँ, तो burn कर देता हूँ मतलब जला देता हूँ, जला देने के बाद इसका मास देखते हैं है न हम लोगों ने पढ़ा है न Physical Change and Chemical Change उसमें पढ़ाता है किसी भी चीज़ को जलाना क्या होता है मतलब अगर कहीं पर केमिकल रियक्षन हो रहा है तो वो केमिकल चेंज है या आप ऐसा भी मूल सकते हैं कहीं पर केमिकल चेंज हो रहा है जैसे आम अगर पक रहा है जो मेंगो होता है वो अगर kya हो रहा है पक हो रहा है तो इसका सिधासा मिनिक है उसके अंदर में क्या हो रहा है तो chemical reaction हो रहा है तो यहाँ पर क्या हुआ यह इस duster को हमने जलाया तो जलाने के बाद यह क्या हो गया इसका weight कम हो गया मतलब chemical reaction हुआ लेकिन अभी just हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि mass को ना ही हम लोग create कर सकते हैं ना ही destroy कर सकते हैं तो अगर practical रूप से देखें तो practical रूप से ये तो क्या हो रहा है गलत हो रहा है लेकिन इसी बात नहीं है जब आप इस duster को जलाएंगे तो इसमें carbon मौझूद होगा जलाने पर क्या होता है वो जो carbon होता है वो जलता है जलने के साथ ही वो बाहर निकलता है कहां environment में निकलता है और oxygen के साथ में मिलकर carbon dioxide बना लेता है क्या बना लेता है तो carbon dioxide अब जैसे जैसे जलते जाएगा इसने जो carbon निकल कर carbon dioxide बनकर हमारे environment में spread फोटे जाएगा मतलब फैलते जाएगा तो इस तरह से इसमें जो बहुत सारा carbon निकल जाएगा तो इस carbon इसमें सबोज़ कर जिए कि billions of carbon होगा billions of carbon अगर निकल जाएगा उसमें से एक carbon का कुछ न कुछ तो weight होता है अब billions of carbon निकला तो बताएगे weight तो कम होगा ही न तो वही weight आपको यहाँ पर यह 150 gram जो कम हुआ है 150 gram weight जो कम हुआ है क्यों कम हुआ अब आपको पता चल गया होगा लेकिन अगर आप किसी भी process से उस carbon को आप क्या कर पाते किसी चीज में बंद कर पाते और इसका राक और वो carbon जो आप किसी चीज में बंद कर पाते दोनों को अगर weight करते मिला कर तो आपको इसका weight मिलेगा 250 gram जो और इस पर बहुँ सारा experiment है इसको आप अपने books में पढ़ सकते हैं अब देखें यहां पर second वाला जो law हो है हमारा law of definite proportion law of definite proportion और क्या है उसी law of definite proportion को हम लोग जानते हैं अनदर नाम से law of constant proportion अब इसके बारे में मतलब constant proportion या definite proportion इसका में निक तो same है अब जैसे देखें आप क्या करिए water को लिजिए आप चाहे अमेरिका से water को लिजिए या South Africa से water को लिजिए या हमारे India से water को लिजिए जो भी water होगा वो same element से मिलकर बना होगा मतलब हमारा जो water है वो कौन-कौन से element से मिलकर बना होता है तो वो hydrogen और oxygen से मिलकर बना होता है इसे दिखे हमारा जो water होता है, इसका formula, chemical formula का बात करें, तो ये H2O होता है, है ना, तो ये जो H2O होता है, तो इसमें कौन-कौन सा element हुआ, hydrogen और oxygen हुआ, अब कहीं से भी आप water लें, चाहे आप Indian ocean से लें, या आप Atlantic ocean से लें, या आप Pacific ocean से लें, या कहीं से भी आप water निकालें उसमें hydrogen और oxygen ही element होगा, मतलब same element होगा, हर जगह के water में same element होगा, और हर जगह के water में जो hydrogen और oxygen का ratio है, वो भी same होगा, अब जैसे देखे hydrogen और oxygen का जो ratio होता है, वो क्या होता है, ये water है, इस water में ये जो hydrogen है, और oxygen है, इन दोनों का ratio कितना होगा, तो एक ratio 8 होगा, कितना होग एक ratio 8 होगा यह है 1 ratio 8 अब आप कहीं से भी water को निकाने हर जगह के water का जो ratio होगा वो 1 is to 8 ही होगा तो अभी हम लोगों ने क्या देखा कि कहीं से भी water लें वो same element से मिलकर बना हुआ होगा देख रहे है hydrogen और oxygen element से मिलकर बना होता है और क्या है कि इसका ratio भी समीचे का same होगा जैसे देखें आपर अब बोला गया है कि इसको पढ़िए a chemical compound is always made up of the same element बोले ना a chemical compound is always made up of the same element same element से बना होता है combine together in the same fixed proportion और उसका proportion भी क्या होता है fixed होता है means same होता है तो मैं आसा करता हूँ कि ये जो दो law है ये जो law of chemical combination है law of chemical combination में पहला law हम लोगों ने पढ़ा कि law of conservation of mass जिसको की कौन दिये तो given by Anthony Lavosia लीके इसको ये French नाम है तोड़ा सा बोले में कटना ही होता है Anthony Lavosia होता है अब दूसरा जो law है law of definite proportion इसको कौन दिये थे तो ये दिये थे J.L. Proust ने जोसेफ Proust भी आप नाम याद रह सकते हैं तो अभी तक में हम लोगों को कितना नाम याद हो गया है तो पहला हम लोगों ने देखे देखा कि महर्सी कनाज, डेमोक्रेटेशन लूसिपस फिर हम लोगों ने देखा कार्टिया यामा और फिर आज दो नाम जाने पहला एंतोनी लेवोजिया एंड उसके बाद जो जाना हम लोगों ने तो J.L. Proust तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं आगले वीडियो में आप से तब तक के लिए